हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बैगन की अचारी। बहुत ही सिंपल टेक्निक से। सबसे पहले मैंने पैन गरम किया है, उसमें मैंने मेथी दाना लिया है वन टीस्पून, वन टीस्पून ज़ीरा लिया है मैंने, वन टीस्पून अजवाइन लिया है, मंगरेला ये ब्लैक है, कैरम सीड बोलते हैं इसे, और वन चम्मच मैंने लिया है अजवाइन। इसे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करना है। और सरसों का दाना जिसे राई बोलते हैं वो भी मैंने फुल स्पून लिया है, वन टी टेबल स्पून। और काली मिर्च मैंने हाफ़ टी स्पून लिया है, सौंफ वन टीस्पून। अब मैं मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तीन से चार मिनट के लिए इसे ड्राई रोस्ट करूँगी मीडियम फ्लेम पर। जब इसमें से एक अच्छा सा एरोमा आ जाए तब मैं फ्लेम ऑफ़ कर दूँगी। अभी देखिए मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। जब ये हल्का हल्का छटकने लगे, ऐसा लगे कि ये दो हो गया है एक में से टूट कर, तब आप फ्लेम ऑफ़ कर दीजिएगा। ये देख लीजिए मसाले जो हैं वो ड्राई रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं इन्हें अच्छा सा एक फ़ाइन पाउडर बना लूँगी। जब भी आप पाउडर बनाइए तो इसे पूरा ठंडा कर लीजिए, उसके बाद ही पाउडर बनाइए। ये देखिए मैंने ठंडा कर लिया था, फिर मैंने पाउडर बनाया है। अब मैंने एक चम्मच नमक डाला है, आधा चम्मच काला नमक डाला है, एक चम्मच लाल मिर्चा पाउडर डाला है, दो चम्मच खटाई पाउडर, आमचूर पाउडर डाला है। अब मैं इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। कुछ भी गांठें ना रहें। आमचूर में बहुत सी इधर उधर गुठलियाँ होती उन सभी को चम्मच से तोड़ लीजिएगा। फिर आप इसमें दो चम्मच ऑयल डाल दीजिए। आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हो। अगर आप मस्टर्ड ऑयल ले रहे हो तो उसे हल्का सा गर्म कर लीजिए। ये देखिए मैंने बैगनों को अच्छे से धुल लिया था। जब ये सूख गया था तब मैं इसे बीच से हाफ़ कर लिया था। फिर उसके बाद दो कट और लगा दिया था। देखिए मैंने बहुत से कट कर लिए थे, एक मैंने छोड़ दिया था कि मैं आपको दिखा दूं कि मैं कैसे कट कर रही हूँ। ये देखिए मैंने एक में से दो किया, फिर जो एक पार्ट लिया उसमें से दो पार्ट कर लिया, अलग नहीं किया, ज्वाइंट ही रहेगा पार्ट। अब मैं ये जो स्पाइसेस तैयार किया था वो सब इसमें भर दूंगी। अचार के जो मसाले हैं इसमें बहुत ही अच्छे से भर दीजिएगा पूरे तरीके से। और इसको करने से पहले हैंड को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, क्योंकि ये स्पून से अच्छे से स्टफ़ नहीं हो पाता है। इसमें हाथ का यूज़ होना ही है।
देख लीजिए जैसे जैसे मैं कर रही हूँ, आप वैसे वैसे भर सकते हो। ये बहुत ही सिंपल और आसानी तरीके से मैंने आपको बताया है, आसान तरीक़ों से। और आप इसे पराठे के साथ भी बहुत अच्छे से खा सकते हो, दाल चावल के साथ भी ये बहुत टेस्टी और यमी लगती है। ये देखिए बातों बातों में सारे बैगन स्टफ़ हो चुके हैं। अब मैं, मैंने सेम वही पैन मैंने चढ़ाया, गैस ऑन कर दिया है। मैं इसमें वन टीस्पून के इतना ऑयल डालूँगी। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो मैं थोड़ा ऑयल इसमें से निकाल लूँगी, क्योंकि ये मस्टर्ड ऑयल मैंने डाला है। मैंने ऑयल निकाल लिया था, वो आपको दिखा नहीं पाई हूँ। अब मैं उसमें सारे जो बैगन को मैंने भरे थे अचार के मसालों में, वो मैं सब इसमें ड्रॉप कर दूँगी, डाल दूँगी पैन में अच्छे से। ये देख लीजिए, अच्छे से स्पेस बना बना कर आप एक के ऊपर एक रख, मत रखिएगा, अलग अलग करके ही रखिएगा। देख लीजिए आप, मैंने कैसे रखा हुआ है। अब जो मैंने ऑयल निकाला था उसको ब्रश की हेल्प से सारे बैगनों पर अच्छे से लगा दीजिए, क्योंकि इसमें ऑयल वन टीस्पून से ज़्यादा यूज़ नहीं होगा। मैंने एक पाव बैगन लिया था, 200 250 ग्राम, उसके हिसाब से मैंने सारी चीज़ें लिया है। अब देख लीजिए, इसे छः से सात मिनट के लिए एकदम मीडियम फ्लेम पर, मीडियम नहीं, सिम पर रख दीजिए आप, एकदम सिम पे। फिर इसको आठ मिनट बाद ओपन कीजिएगा, बीच में बिल्कुल भी नहीं खोलना है इसे। आठ मिनट बाद इन सारे बैगनों को पलट दीजिएगा। देखिए मैंने एक एक करके फ्लिप कर दिया है बहुत ही आसानी से। फ्रेंड्स, ये बहुत ही मज़ेदार बनता है और बहुत क्विक रेसिपी है। मैं हर रेसिपी अपनी चाहती हूँ बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से आप तक शेयर करना, ताकि आपका बिना टाइम बर्बाद हुए अच्छे से आप बना सको और सारी चीज़ों का मज़ा ले सको खाने का। फिर मैं पलट दूँगी इसे, पलट कर फिर मैं कवर करूँगी दो मिनट के लिए। देखिए दो मिनट के बाद मैंने ओपन किया। ये देखिए जितने भी बैगन हैं वो पूरे तरीके से गल चुके हैं और अच्छे से सिक भी चुके हैं। इसे बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पे ही आपको करना है। आप अच्छे से देख लीजिए, ये एकदम पूरे तरीके से गल चुका है। अब मैं अपना फ्लेम ऑफ कर दूंगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर से मैं आपसे मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। देखने के लिए thank you and bye bye friends.